दोस्तों ये प्लेसिस रजोरी में नहीं बलकि पूरे भारत में बहुत जादा फेमस हैं जहां पर भारत के कौने कौने से लोग यहां पर आते हैं तो चलिए जानते हैं वो कौन सी है दस टूरिस प्लेसिस तो चलिए दोस्तों वीडियो को जल्दी शुरू करते हैं नमर पहला शादरा श्रीफ श्राइन दोस्तों ये बहुत ही मुशूर मुस्लिम जियारत है जो कि रजोरी डिस्टिक में है ये जियारत बाबा गुलामशा बाश्चाजी की जियारत है ये जियारत है कुँची पहाड़ी पर है जो कि रजोरी के थानामंडी एरिया में है दोस्तों कहा जाता है कि इस जियारत पर मा इुरिजनली हमिरपूर में था जो कि अब पाकिस्तान में है कहा जाता है कि एक बार माता मंगला जी एक निहाल चंद नाम के ब्राहmen के सपने में आये थे उन्होंने कहा था कि उन्होंने अपना स्थान अब भिवानी विलेज के जंगलों में बना लिया है जब वह वहाँ पे गया उसने वहाँ पर पाड़ों की चटानों की अकार की एक पिंडी देखी तबी से वहाँ पर एक मंदर बनाया गया और अब यहां हर साल नवरातरों में बहुत से बक्त आते हैं दोस्तों इस गुर्दवारे को बंगला साही भी कहा जाता है यह गुर्दवारा सिखों का बहुत ही पवित्र गुर्दवारा है जो की रजोरी टाउन में हैं यह एक चार मंजिला गुर्दवारा है जहां पर 15 कमरे और एक पाड़शाल है जिसमें 8 कमरे हैं यह गुर्दवार च्छेमे गुरू हर गोविन सिंग जी का गुर्दवारा है कहा जाता है कि वे यहाँ पर कुछ समय तक रहे थे नमबर चार धानीदर फोट यह किला महराजा गुलाप सिंग जी दवारा बनवाया गया था इस किले को डोगरा फोज को रखने के लिए बनवाया गया था जहां वो सुरक्षित महसूस करते थे और दोस्तों इस किले से आप रजोरी का पूरा व्यूद देख सकते हो यहां पर किसानों दुआरा इकठा किया हुआ अनाज भी यही पर स्टोर किया जाता था बलिदान भवन रजोरी यह बवन उन लोगों की याद में बनवाया गया था जो कि 1977 और 1978 की जंग में शहीद हुए थे यहां पर हर साल दिवाली और बिसाकी पर बहुत से लोकल लोग यहां पर जमा होते हैं और उन लोगों की आत्मा की शांती के लिए दूआ करते हैं यहां पर बहुत से टूरिस्ट भी इस जगा को देखने यहां पर आते हैं नमर चे थनामणी सराय यह जगा एक इत्यासिक जगा है जो कि मुगलों के लिए जाने जाती है कहा जाता है कि जब मुगल देली से कश्मीर जाय करते थे तब वह इस जगा पर ठहरते थे यह जगा लकडी के बने हुए प्रोड़क्ट के लिए काफी जानी जाती है और दोस्तों मुस्लिम्स की सबसे फेमस जियारत शादरा शरीप भी यहां से 6-7 किलोमेटर दूर है नमर साथ दराल मलकान दोस्तों यह कटोरी के अकार की घाटी है जो कि अपने आप में बहुत यूनीक लगती है यह वैली ऐसी लगती है मानो की कोई स्पोर्ट स्टेडियम हो यह जगा चौरा तरफ से बड़े बड़े पहाड़ों से गिरी हुई है जो कि इसे कटोरी का आकार देते हैं जिसकी वज़ा से यहां पर बहुत से टोरिस्ट यहां पर आते हैं नमबर आठ तता पानी दोस्तो एक बहुत ही मुशूर गरब पानी का सोता है यानि के एक गरब पानी का चश्मा है जिसे सलफर स्प्रिंग भी कहा जाता है क्योंकि दोस्तो इस पानी में सलफर बहुत ही बारी मातरा में मिला हुआ है ये पानी काफी जदू ही माना जाता है क्योंकि इस पानी में नहाने से जोडों का दर्द और स्किन की और कई प्रावलम्स भी ठीक होती है जिस वज़ा से यहाँ पर बहुत से लोग दूर दूर से यहाँ पर आते रहते हैं नमबर नो चिंगस फोर्ड दोस्तों चिंगस फोर्ड जिसे चिंगस सराइबी कहा जाता है इस किले को 16 शताबदी में मुगलो दोरा इस्तमाल किया जाता था इस किले में मुगल समराट जहांगिर की अंतरडियों को दफनाया गया था जब उनकी मुर्ती हो गई थी कश्मीर जाते जाते दोस्तों चिंगस का मतलब होता है अंतरडियां जो कि एक पर्शन वर्ड है और दोस्तों यहाँ पर उनकी अंतरडियों को दफनाया गया था ताकि उनका शरीट सरने से बच सके नमबर दस लावाली बावली यह चश्मा थनमडी रोड पर है जिसमें बहुत सी मचलियां भी है कहा जाता है कि यह चश्मा अंदर ही अंदर से नंदन सार जील से जुड़ा हुआ है यह जगा काफी खुबसूरत है जहाँ पर बहुत से टोरिस इस जगा को देखने यहाँ पर आते रहते हैं तो दोस्तो यह थी रोचोरी की 10 सबसे खुबसूरे टूरिस प्लेस आशेकरतों दोस्तों आपको मारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज से लाइक करें और साथ साथ यह वीडियो अपने दोस्तों को साथ भ लिए धन्यवाद।